क्या आप जानते हैं कि जिन पट्रियों पर ट्रेन तेज रफतार से दौड़ती है उन्हें बिछाते समय उसके बीच में कुछ जग है या यू कहें कि पट्रियों के बीच में स्पेस क्यों छोड़ दिया जाता है आपने इस तस्वीर में दिख रहे हैं स्पेस को देखा ही होगा लेकिन बहुत कम लोग हैं जो इसका कारण जानते हैं अगर नहीं तो आपको हम इसकी जानकारी दे रहे हैं दरसल रेलवे ट्रैक में बिची पट्री एक सिंगल पट्री नहीं होती बलकि ये अलग-अलग पट्रियां होती हैं जिसे आपस में नटबोल्ट से जोइंट किया जाता है जब एक पट्री के बाद दूसरी पट्री ट्रैक पर लगाई जाती है तो उनके बीच में कुछ गैप छोड़ दिया जाता है रेलवी ट्रैक में दो पट्रियों के बीच में जगह छोड़ने की एक बड़ी वज़े यात्रियों की सुरक्षा है अगर पट्रियों में ये गैप ना छोड़ा जाए तो ट्रेन हाथ से का शिकार हो सकती है वो इसलिए क्योंकि पट्रियों के बीच में जगह छोड़ने के पीछे का एक बड़ा वैग्यानिक कारण है पट्रियां लोहे की बनी होती है लोहे की एक खासियत होती है कि वो सर्दियों के मौसम में सुकुड़ता है जबकि गर्मियों के मौसम में फैलता है अगर पट्रियों के बीच में ये गैप नहीं होगा तो गर्मी के दिनों में पट्रियां फैलेंगी और जगहना होने की वज़े से वो टेड़ी हो जाएंगी और जगहना मिलने की वज़े से पट्रियों पर प्रेशर भी बढ़ सकता है और हैवी वेट पढ़ने पर पट्रिय लोगों की जान चली गई है जबकि 800 से जादा लोग घायल है यहादसा गलत सिगनल की वज़े से हुआ है और इसकी जाच भी चल रही है इंडिया में सबसे जादा ट्रेन का इस्तिमाल यात्रा के लिए किया जाता है आपने ट्रेन की पट्रियों के बीच में स्पेस देखा हो नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देख 24